दोस्तों वंदे मातरम। 16 नवंबर से लेकर 30 ऑफ नवंबर तक शेयर मार्केट का जब हम ज्योतिषीय विश्लेषण करते हैं तो मार्केट का जो ट्रेंड है एक अनप्रडिक्टेबल सी स्थिति दिखाई देती है कि कुछ भी हो सकता है। जैसे फरवरी और मार्च में हुआ था, 2020 की बात कर रहा हूँ कि अचानक ही मार्केट क्रैश कर गई थी, तो ऐसा ही कुछ एक इंडिकेशन दिखाई देते हैं। बट मैंने फिर भी बहुत डिटेल एनालिसिस किए हैं एंड कोशिश की है कि मैं आप लोगों को नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कितना तक जाना चाहिए इसके ऊपर भी मैंने शोध किया है। तो जैसे मैंने लास्ट वीडियो जो दिया था, मैंने 15 डेज़ का मैंने मेंशन किया था कि 12,400 तक एनएसई के पहुंचने के चांसेस बन रहे हैं, जो कि अभी क्लोज़ हुआ था 12,780 पर, तो एक बेटर ही स्थिति बनी थी। सो मैं 16 नवंबर से मैं शुरू करने जा रहा हूँ। 16 नवंबर को सूर्य वृश्चिक राशि में ट्रांजिट करेंगे और केतु के साथ युति बनेगी, राहु के साथ समसप्तक योग, जो कि इंडिकेशन देता है कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउन की तरफ रहेगा। मीन 16 नवंबर मंडे को डाउन ट्रेंड दिखाई देता है। अगेन दोस्तों ये ज्योतिषीय विश्लेषण है और जिसमें कि 100% एक्यूरेसी का हम कभी भी दावा नहीं करते हैं। 17 नवंबर शुक्र का तुला राशि में ट्रांजिट करना और बुध ऑलरेडी तुला राशि में ट्रांजिट कर चुके हैं, तो शुक्र और बुध का दोनों का तुला राशि पे ट्रांजिट एंड साथ में मंगल मीन राशि पे हैं और शनि मकर राशि पे, तो इन दोनों की भी दृष्टि इन दोनों प्लैनेट्स पे, बेनिफिक प्लैनेट्स पे दिखाई देती है, जो कि शेयर मार्केट में सडन उछाल मतलब अचानक तेजी तेजी के चांसेस बनते हैं। लेकिन इसके साथ साथ सोना, चांदी एंड कॉपर भी तेज होते हुए दिखाई देते हैं। तो अगर कुछ लोग आगे जैसे कि गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, so Monday 16 November will be the right time to buy gold, silver और एनी अदर मेटल, क्योंकि आगे मेटल वगैरह बढ़ेंगे और करियाने की आइटम्स भी आगे 20 नवंबर के बाद बहुत ज़्यादा उछाल मारेंगी। So this is the right time to buy. Sale का भी हम देखेंगे आगे।
और ये जो 17 नवंबर है जिसमें कि तेल, गुड़, कमोडिटीज़ को भी मैं थोड़ा सा साथ में ले रहा हूँ, गुड़ तेल में भयंकर तेज़ी दिखाई देगी। 18 नवंबर एक न्यूट्रल ट्रेंड दिखाई देता है कि सेल और परचेज रुकी रहेगी ऑनलाइन। 19 नवंबर की तरफ चले जाते हैं। इस दिन सूर्य अनुराधा नक्षत्र में ट्रांजिट करेंगे जिसमें कि सोना चांदी में भयंकर तेज़ी दिखाई देगी। इसलिए जो मैंने इंडिकेशन दिए हैं कि बेटर है टाइम कि 16 नवंबर के इसी दिन गोल्ड मेटल वगैरह जो भी बाई करने हो कर लिए जाएं एंड साथ में शेयर मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउन की तरफ दिखाई देता है। 20 नवंबर गुरु मकर राशि में ट्रांजिट करेंगे और शनि ऑलरेडी मकर में ही है, तो और दोनों एक ही नक्षत्र में रहेंगे। ये ऐसा समय है जिसमें कि राजनीतिक एंड प्राकृतिक कैटास्ट्रॉफिक बहुत कुछ होने वाला है अभी। और वैसे भी दोस्तों आज 15 नवंबर शाम का समय है, खप्पर योग आज से स्टार्ट हो रहा है, जिसके ऊपर मैंने वीडियोस भी दिए थे कि कोरोना का भी एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होगा। इसके ऊपर हम अलग से एक वीडियो भी देंगे कि क्या-क्या होने वाला है। सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें 20 नवंबर के बाद बहुत कुछ दिखाई देता है, जिसमें कि जो करियाना गुड्स होती हैं, ग्रॉसरीज, 20 नवंबर के बाद महंगी होती हुई दिखाई दे रही हैं अचानक ही, मतलब खाने पीने की वस्तुएं बहुत महंगी हो जाएंगी एंड गोल्ड एंड बाकी मेटल्स भी इस समय के बाद महंगे होने शुरू हो जाएंगे और शेयर मार्केट का ट्रेंड है, ट्रेंड जो है वो नीचे की तरफ दिखाई देगा। Twenty third November to twenty six November market की जो स्थिति है एक न्यूट्रल या तो हल्का सा डाउन ट्रेंड दिखाई देगा, हल्की हल्की करेक्शंस। 27 नवंबर को मार्केट ऊपर की तरफ रहेगी, उस दिन फ्राइडे है, और थर्टीथ नवंबर मंडे वाले दिन मार्केट का ट्रेंड नीचे की तरफ दिखाई देता है। और साथ में मैं आप लोगों को एनएसई का भी डाटा दे देता हूँ। बारह सात सौ अस्सी पर क्लोज़ हुआ है फोर्टीन्थ नवंबर को दिवाली के दिन, जो कि मैक्सिमम, क्योंकि बीच में मैंने बताया भी है कि दो दिन ऐसे भी हैं जिस दिन मार्केट उछाल भी मारेगी, हो सकता है कि सिक्स सेवन परसेंट भी ऊपर चली जाए, लेकिन बीच में जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने कहा था कि करेक्शन दिखाई देता है एक लेवल तक, जो कि तेरह हज़ार दो सौ तक, थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक जा सकती है ऊपर, पॉसिबिलिटी दिखाई देती है। लेकिन अचानक जो ट्रेंड रहेगा लो ट्रेंड, जो कि बारह हज़ार तक दिखाई देता है। और इसके साथ साथ दोस्तों अगेन मैंने लास्ट में जो वीडियो दिया था, नॉर्मली मैं वन मंथ का ही वीडियो देता हूँ, फिफ्टीन डेज़ का इसलिए दिया था क्योंकि ये स्थिति कुछ सही नहीं दिखाई दे रही है। बाकी हम देखते हैं कि आने वाले समय में क्या होता है। सो ये मेरे ज्योतिषीय विश्लेषण हैं, बाकी डेट्स आप लोगों के सामने आती रहेंगी। सो आप लोग कमेंट भी करते रहिएगा। तब तक शुक्रिया, धन्यवाद, भारत माता की जय।